हलो और नमस्ते फ्रेंट्स वेलकम टू पूजा अगरवाल्स किचन फ्रेंट्स मैं आज आपके लिए चत्पटी सी सब्जी लेके आई हूं जो जस्ट 10 मिनट्स में रेडी हो जाएगा और हेल्दी भी है प्रोटीन से भरपूर चने की दाल की सब्जी सिखा रही हूं आज फ और मसाले बाकी चाहिए देखे नमक हल्दी धनिया पाउडर लाल मिर्च यह पंच फोरन है हरी मिर्च सुखी लाल मिर्च अद्रग और एक देश पत्ता बस टमाटर वगेरे की जर्वत नहीं हमें तो मैं इसे वाश करके पहले प्रेशा कुकर में डाल के बॉयल कर लेती यह देखे फ्रेंस यह चैने की दाल ऐसे बॉयल हो जाने चाहिए बिल्कुल सॉफ्ट यह देखे हलकी सी तूट जाने चाहिए फ्रेंस ज्यादा नहीं हलकी सी तूट जाने चाहिए बट कड़क बिल्कुल नहीं रहने चाहिए ठीक है तो चली स्टार्ट करते है सबसे पहले कढ़ाई में हम तेल डालेंगे साधा तेल डालेंगे अब इसमें तेज पत्ता पंच फोरन डालेंगे फ्रेंज आधी चमच थोड़ी सी हींग हरी मिर्च को तोड लीजिए हरी मि और ये सुखी लाल डालेंगे प्रेंस और ये पंच फोरन वुरा लाल हो जाएका उपके बाद हम इसमें अधरच भी डाल ओनेंगे बस दू मिनट ये हरी मिर्च को गुरेंगे इम फेंस अब इसमें पिली डाल जो हमने उवाली थी वो पानी के साथ डाल देंगे पानी ज्यादा नहीं डालने है क्योंकि ये दाल की सबजी है ये दाल नहीं है चने के दाल की सबजी है ठीक है गैस को तेज रखी अब हम इसमें मसाले डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक लाल मिर्च हल्दी और धन्या पाउडर और डालेंगे इसमें चुटकी भर चीनी चुटकी भर चीनी फ्रेंट्स अब इसमें उबाल आने दीजिए दरा सा पक जाएगा फिर हम इसे निकालेंगे तेखिये फ्रेंट्स ये बिल्कुल रेडी है ये पक चुकी है ऐसी कंसिस्टेंसी रहेगी थोड़ी सी गाड़ी रहेगी है और ये देखिये दाल बिल्कुल पकी भी है मसाले भी दिख रहे हैं खुश्बूदार है बहुत ही लजीज है बहुत एजीली बन जाओतार काफी ज्यादा हेल्दी भी है और सामान भी बहुत कम यूज़ किया है मैने तो आप एजीली कभी भी किसी भी बना सकते है राइस किसंग खा सकते है रोटी किसंग या फिर ब्रेड किसंग खा सकते है तो थैंकियो सो मच फ्रेंस कीप वाचिंग बाबाई चदा सी यो